केवल Aadhar card से eKYC करके मुझे मिला है चालीस हज़ार रुपये का loan, जिसको मैं यूज़ कर सकता हूँ ज़ीरो परसेंट ब्याज पर। जी हाँ गाइस, एक पैसे का ब्याज मेरा यहाँ पर नहीं लगने वाला है। आप भी ले सकते हैं पूरे एक लाख रुपए तक का loan केवल Aadhar card से eKYC करके, और आप भी यहाँ पर अपनी पर्सनल ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं loan लेकर। गाइस अगर आप भी लेना चाहते हैं घर बैठे loan, चालीस हज़ार रुपये का loan मुझे मिला है, आपको मिल सकता है एक लाख रुपये तक का loan. Loan लेने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। कौन सी वो कंपनी जहाँ पर आप loan अप्लाई कर सकते हैं वो आप आगे देखने वाले हैं। पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि आपको नए वीडियो नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कौन सी कंपनी जो देती है आपको घर बैठे एक लाख रुपये तक का loan ज़ीरो परसेंट ब्याज पर। चलिए शुरू करते हैं। गाइज मुझे चालीस हज़ार रुपये का loan ऑफर यहाँ पर मिला है, जिसको मैं यूज़ कर सकता हूँ ज़ीरो परसेंट ब्याज पर। आपको यहाँ पर मिल सकता है एक लाख रुपए तक का loan. अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मैंने एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे सीधा प्ले स्टोर में जाएंगे, एप्लीकेशन आपके सामने है जिसका नाम है lazy pay pay later, credit score credit via UPI. यानी आपको यहाँ पर जो भी loan मिलता है उसको आप यूपीआई द्वारा ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने अकाउंट के अंदर। कैसे करेंगे मैं आपको आगे दिखाऊंगा। पहले डिटेल जान लेते हैं। 4.2 रेटिंग के साथ कंपनी आती है। आप यहाँ पर loan ले सकते हैं घर बैठे और ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट पर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। एक मिलियन ज़्यादा डाउनलोड की जा चुकी है वाली एप्लीकेशन और आप यहाँ पर अपना फ्री में सिविल स्कोर भी चेक कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको बोला था कि आपको यहाँ पर Aadhar card eKYC करके loan मिलेगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये बोले कि भाई आपको यहाँ पर एक बार केवाईसी करनी होगी और आपको इंस्टेंटली पता चल जाएगा क्या आप एलिजिबल हैं यहाँ पर loan लेने के लिए या नहीं है। अगर आपको यहाँ पर loan की लिमिट मिलती है उसको आप यूपीआई स्कैन करके पे कर सकते हैं किसी भी ऑफलाइन ऑनलाइन मर्चेंट्स पर। गाइस मैं आपको बता दूं यहाँ पर आपको जितना भी loan मिलता है उसको आप केवल पंद्रह दिन के लिए यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, पंद्रह दिन के लिए आपको इंटरेस्ट फ्री वो loan मिलता है। पंद्रह दिन के अंदर आपको उसका रिपेमेंट करना होता है, फिर उसके बाद एक बार फिर से आप उसको यूज़ में ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको जितनी भी लिमिट मिलती है उसको आप यूपीआई क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं किसी भी मर्चेंट्स पर। फ्री क्रेडिट स्कोर आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है, यानी आप यहाँ पर अपना फ्री में सिविल स्कोर भी चेक कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर अगर एग्जांपल के तौर पर बताऊँ, अगर आप यहाँ पर लेते हैं दस हज़ार रुपये का loan छः महीने के लिए, अट्ठारह परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर ईएमआई होगी आपकी सत्रह सौ पचपन रुपये, प्रोसेसिंग फीस होगी दो सौ रुपये। यह है पर्सनल loan के लिए, यानी अगर आपको यहाँ पर पर्सनल loan मिलता है तो उसको आपका इंटरेस्ट लगेगा। जो पे लेटर का ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको यहाँ पर, यानी जो लिमिट आपको मिलेगी उसको आप जो है शॉपिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं पंद्रह दिन के लिए ज़ीरो परसेंट ब्याज पर।
तो आपको यहाँ पर क्या करना है गाइज, अगर आप लेना चाहते हैं लेजी पे से loan तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, ओपन कर लेनी है। और ओपन करने के बाद गाइज एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है वो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर दिखाई देने वाला है। जैसे कि आपको थंबनेल पर दिखाई दे रहा था कि मुझे यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये का loan ऑफर मिला है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पर बोले कि भाई आपकी जो अवेलेबल लिमिट है अभी वो एक हज़ार रुपये है, आप अपनी लिमिट को बूस्ट कर सकते हैं। चालीस हज़ार रुपये तक की लिमिट आप यहाँ पर ले सकते हैं। बस आपको यहाँ पर जो है दो मिनट के अंदर केवाईसी करने के बाद अपनी loan अमाउंट को इंक्रीज़ कर लेना है। यानी मुझे यहाँ पर बोले कि भाई आप अपनी केवाईसी यहाँ पर कर लीजिए और अपने loan अमाउंट को इंक्रीज़ कर लीजिए। ठीक है, यहाँ पर आपको अगर लिमिट मिलती है उसको आप कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। देखिए इनके कुछ पॉपुलर मर्चेंट्स हैं जैसे स्विगी हो गया, जोमेटो, बिग बास्केट, बहुत सारे ऐसे इनके पार्टनर हैं, स्टोर है जहाँ पर आप जो है इस लिमिट को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्डलेस ईएमआई का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। फ्लिपकार्ट पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ट्रैवलिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। आ, अगर आप अपने घर का बिजली का बिल या फिर को, कोई भी आप जो है पेमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर वो भी कर सकते हैं। शॉपिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, मेडिसिन वगैरह खरीदने के लिए यूज़ कर सकते हैं और फूड में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको यहाँ पर लिमिट मिलती है, लिमिट लेने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर केवाईसी करनी होगी। क्योंकि मुझे यहाँ पर बोला है कि भाई आप यहाँ पर अपनी कंप्लीट कर लीजिए केवाईसी को। यहाँ पर मुझे केवल पैन कार्ड की डिटेल देनी है, सेल्फी मैं पहले से अपलोड कर चुका हूँ, यहाँ पर केवाईसी मैंने पहले से कर रखी है, कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर बोले कि भाई आपका नाम पहले से यहाँ पर मौजूद है, पैन कार्ड का नंबर भी आपका यहाँ पर, डेट ऑफ बर्थ भी आपका यहाँ पर है, जेंडर भी है। तो यहाँ पर मेरे साथ प्रॉब्लम क्या रही है गाइस, देखिए मेरा जो पैन कार्ड का नंबर है ये किसी और अकाउंट में लगा हुआ है। जैसे मैं इसको कंटिन्यू करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं PAN is already registered for other user. मुझे याद नहीं है मैंने अपना पैन कार्ड जो है कौन से अकाउंट के अंदर यूज़ किया है, मैंने इसके अंदर अकाउंट बनाया होगा शायद दूसरे नंबर से, मेरे ध्यान नहीं है वो। अगर मेरा पैन कार्ड इस अकाउंट के साथ लिंक होता तो मुझे चालीस हज़ार रुपये की लिमिट यहाँ पर मिल जाती। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर अभी चालीस हज़ार की लिमिट नहीं मिल रही है, बोल रहे कि भाई आपका पैन कार्ड किसी और अकाउंट के साथ लिंक है, वो मुझे ढूंढना होगा, कस्टमर केयर में बात करनी होगी पहले। ठीक है, जब आपको गाइज यहाँ पर लिमिट मिल, जैसे कि मुझे देख सकते हैं यहाँ पर एक हज़ार रुपये की लिमिट मिली हुई है, तो आप इस लिमिट को कैसे यूज़ कर सकते हैं, स्कैन एंड पे करके। यहाँ पर आप देख सकते हैं बोले भाई स्कैन एंड पे करके आप जो है इस लिमिट को यूज़ कर सकते हैं जितनी आपको यहाँ पर मिली है, उसको आप पंद्रह दिन में वापस कर सकते हैं पैसों को, जो भी आपको लिमिट मिलती है, और उस पर आपका कोई ब्याज नहीं लगने वाला है। जिसके लिए आपको कंप्लीट सेटअप करना होगा, यानी आपको यूपीआई आईडी यहाँ पर एक क्रिएट करनी होगी। मुझे यहाँ पर बोल रहा है कि भाई आप एक बार केवाईसी कंप्लीट कर लीजिए, लेजी पे प्लस बन, प्लस एक्टिवेट कर लीजिए, तब आप जो है इसको यूज़ कर पाएंगे। ठीक है, तो मैं ये तो अभी नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि भाई मेरा जो पैन कार्ड है किसी और अकाउंट के साथ लिंक है। ठीक है, तो गाइज़ आपको यहाँ पर क्या करना है, ये लिमिट लेने के लिए सबसे पहले अपनी केवाईसी करनी होगी, यानी आपको यहाँ पर एक अकाउंट बनाना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर तकरीबन अपनी प्रोफाइल जो 85% कंप्लीट कर रखी है, जिसके अंदर मेरा फ़ोन नंबर वेरीफाई हुआ था, ईमेल एड्रेस मेरा वेरीफाई हुआ था, डेट ऑफ बर्थ मेरा यहाँ पर वेरीफाई एड्रेस मैंने डाल रखा है। केवाईसी मेरी अभी पेंडिंग में है, पैन कार्ड की डिटेल मुझे अभी देनी है, Aadhar card से केवाईसी मैंने कर रखी है।
ठीक है, आपको भी यहाँ पर यही करना होगा। जब आप यहाँ पर सारे स्टेप कंप्लीट कर लेंगे इंस्टेंटली आपको यहाँ पर एक लिमिट मिलेगी। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं सबसे ऊपर एक हज़ार की लिमिट मेरी पहले मिली होती मुझे, ठीक है, जिसको मैं यूज़ कर रहा था। लेकिन अभी इन्होंने यहाँ पर जो है नई अपडेट लेकर आई हैं, जिसके अंदर जो है बोल रही कि भाई एक्टिवेट लेजी प्लस, यानी लेजी प्लस नाम से यहाँ पर एक और नई अपडेट लेकर आई हैं कि भाई लेजी प्लस में आप जो है अपनी केवाईसी कंप्लीट कीजिए, एक बार फिर से आपको पैन कार्ड डिटेल यहाँ पर देनी है, ठीक है, और उसके बाद आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो मैं अभी इसको यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ। आप भी अगर लेना चाहते हैं लेजी पे से loan तो आपको यहाँ पर एक लाख रुपए तक की लिमिट मिल सकती है। मुझे तो यहाँ पर मिली है भाई केवल अभी एक हज़ार की चालीस हज़ार की लिमिट बोल रहा है कि आप इसको बढ़ा लीजिए, चालीस हज़ार की लिमिट कर लीजिए अपनी, केवल दो मिनट के करके, लेकिन मैं नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। और आप यहाँ पर जो अपना फ्री में सिबिल स्कोर भी चेक कर सकते हैं। जैसे आप जो है अपना चेक your score पर क्लिक करेंगे, आपका सिबिल स्कोर आपके सामने आ जाएगा। अभी आप देख सकते हैं मेरा सिबिल स्कोर सात सौ उनचास है, जो कि सही है। अगर सिबिल स्कोर होता साढ़े छः सौ से नीचे या फिर सात सौ से नीचे तो शायद यहाँ पर मुझे loan की लिमिट नहीं मिलते। मुझे नहीं बोलते कि भाई आपने loan लिमिट को बढ़ा लीजिए, मेरा सिबिल स्कोर अच्छा है इसलिए मुझे यहाँ पर ये बोल रही हैं, ठीक है। तो गाइस अगर आप भी लेजी पे से loan लेना चाहते हैं जल्दी डाउनलोड कर लीजिए लेजी पे एप्लीकेशन। इसके अंदर आप साइन अप कर लीजिए, केवल दो मिनट का काम है। अपने Aadhar card से eKYC आपको करनी होगी। गाइस Aadhar card से eKYC आप तभी कर पाएंगे जब आपके Aadhar card से आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा, क्योंकि उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आती है, ओटीपी आपको डालनी होती है, तब आप अपने Aadhar card से eKYC कर पाते हैं। पैन कार्ड की डिटेल देनी है और अपना एड्रेस डालना है। आपकी डिटेल ऑटोमेटिकली आपके सामने आ जाएगी। उसके बाद आपने सिंपली सबमिट करना है। उसके बाद आपकी एक बार वेरिफिकेशन हो जाएगी, अंडर रिव्यू जाएगी आपकी एप्लीकेशन, एक सौ दो दिन लगते हैं उसमें। जब एक बार आपको आपकी एप्लीकेशन रिव्यू हो जाएगी, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे, उसके बाद जो है गाइस आपको नोटिफाई कर दिया भाई आपका loan अप्रूव हो चुका है। और आप यहाँ पर आगे देख सकते हैं आपकी लिमिट यहाँ पर कुछ दिखाई देगी, जितने की लिमिट आपको यहाँ पर मिलती है, कितने की लिमिट आपको मिलेगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, ताकि मुझे पता चले कितने को यहाँ पर loan मिला है। तो गाइस ये थी वीडियो लेजी पेपर। चलिए मिलते हैं कल एक वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो के लिए बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच.